नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, मेरा नाम है विपुल राजपुरोहित और vipul education चैनल पर आप सभी का स्वागत है। कल हमने कक्षा सात की हिंदी की बुक से पहला पाठ सादर नमन पढ़ा था। आपने वह पाठ नहीं पढ़ा, हमारे द्वारा पढ़ाया गया था, तो उस वीडियो के आई बटन में उसका लिंक मिलेगा, जाकर उसको आप देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। आज हम पाठ नंबर दो पढ़ेंगे जिसका नाम है लव और कुश। चलिए दोस्तों पाठ पढ़ना शुरू करते हैं। देखो, लव और कुश बड़े होनहार बालक थे, यानी होनहार का मतलब होता है बहुत ही होनहार, मतलब जैसे विद्वान थे, बहुत बुद्धिमान थे, शूरवीर थे। उनका जन्म तमसा नदी के किनारे वाल्मीकि आश्रम में हुआ था। लव-कुश का जन्म कहाँ हुआ था? तमसा नदी के किनारे वाल्मीकि ऋषि के आश्रम में हुआ था। वे अपनी माता सीता के साथ इसी आश्रम में रहते थे, यानी वे अपनी माता सीता के साथ तमसा नदी किनारे बने ऋषि वाल्मीकि के आश्रम में रहते थे। बाल्यकाल में स्वयं महर्षि वाल्मीकि ने उनका पालन पोषण किया तथा उन्हें संपूर्ण विद्याओं का ज्ञान दिया। यानी जब वे छोटे छोटे बच्चे थे यानी बाल्यकाल में, तो स्वयं महर्षि वाल्मीकि ने उनका पालन पोषण किया, यानी उनको लालन पालन किया तथा उन्हें सारी विद्याओं का ज्ञान दिया, यानी उन्हें शस्त्रों का भी ज्ञान दिया, शास्त्रों का भी ज्ञान दिया। लव-कुश में क्षत्रिय के सभी गुण विद्यमान थे, यानी बचपन से क्योंकि वह क्षत्रिय थे तो उनमें क्षत्रिय के सारे गुण विद्यमान थे। छोटी सी अवस्था में वह शस्त्र चलाना सीख गए थे, यानी छोटी सी उम्र में वह शस्त्र चलाना सीख गए थे। बाण चलाने में तो वह बहुत बड़े ही निपुण थे, क्योंकि उनके पिता भगवान रामचंद्र जी भी बाण चलाने में निपुण थे, तो इसीलिए वह भी बाण चलाने में बहुत निपुण थे। उनका निशाना अचूक था, वह बड़े वीर और साहसी थे। उनका निशाना अचूक था, यानी अचूक मतलब चूकने वाला नहीं, यानी वो जहाँ निशाना जिस तरफ बाण कर देते थे उस वह निशाने पर जाकर लगता था। वे बहुत ही वीर थे और साहसी भी थे। गुरु वाल्मीकि उनको नित्य प्रति रामायण की कथा सुनाया करते थे, यानी गुरु वाल्मीकि जो है उनको रोजाना रामायण की कथा सुनाया करते थे। उन्होंने रामायण की कथा कथा कंठस्थ कर ली थी, यानी उन्होंने क्या कर ली थी, रामायण की कथा कंठस्थ, यानी एकदम कंठ से कर ली थी, मतलब उनको कभी भी रात को उठाकर भी पूछ लो तब भी वह पूरी रामायण गा सकते थे। ऐसे रामायण की कथा का गान करना, गुरु के आज्ञा पालन करना और मुनि कुमारों के साथ खेलना उनका नित्यक्रम था। यानी एक तो रामायण की कथा पढ़ना, गुरुओं के आज्ञा का पालन करना और मुनि कुमार जो आश्रम के जो मुनि कुमार थे उनके साथ खेलना उनका डेली का काम था। नित्यक्रम मतलब डेली। एक दिन सीता ने आश्रम के बाहर कुछ शोर सुना तो उस तरफ दौड़ी, यानी एक बार क्या सीता जी आश्रम में बैठी तो उन्होंने बाहर कोई शोर सुना तो उस तरफ दौड़ी। रास्ते में कुश मिल गया, यानी रास्ते में कौन मिल गया, कुश। उसने उन्हें बताया कि आश्रम में एक सुंदर घोड़ा आ गया है, यानी उसने सीता जी को बताया कि आश्रम में एक सुंदर घोड़ा आ गया है, उसे हमने पकड़ लिया है और एक पेड़ से बांध दिया। उन्होंने उसने पकड़ हमने उस घोड़े को पकड़ लिया और पेड़ से बांध दिया। घोड़ा किसका घोड़ा, ये कैसे कैसे आ गया, चल देखूं तो। यानी सीता जी का घोड़ा मतलब आश्चर्य से एक पहले पद, ये जो विस्मयबोधक चिन्ह, ये जो चिन्ह है इसको कहते हैं विस्मयबोधक, यानी आश्चर्य प्रकट करने। घोड़ा किसका घोड़ा, प्रश्नवाचक, मतलब किसका घोड़ा है ये, ये कैसे यहाँ आ गया, यानी कैसे यहाँ आ गया, चलो देखूँ तो, चलिए देखते हैं। कहती हुई सीता कुश के साथ उस स्थान पर पहुंची, यानी जहाँ पर घोड़ा बंधा हुआ था। घोड़ा सोने के आभूषणों से सजित था, यानी सोने से आभूषणों से सजित था। उसके गर्दन में एक स्वर्ण पत्र लग रहा है, यानी एक सोने का मतलब तख्ती सी लटक रही थी। स्वर्ण पत्र पर अंकित था, यानी वो सोने के जो स्वर्ण पत्र था उस पर अंकित था। यह राजा रामचंद्र के अश्वमेध का अश्व है, यानी ये जो है भगवान रामचंद्र के अश्वमेध का अश्व है। ये देखकर सीता घबरा गई, यानी वो घबरा गई। सीता ने कहा तुम इसे शीघ्र छोड़ दो, यानी इसको जल्दी से छोड़ दो। लव ने कहा हम इसे नहीं छोड़ेंगे, ये बहुत सुंदर है। लव ने कहा कि ये बहुत सुंदर है, हम इसको नहीं छोड़ेंगे, तुम नहीं जानते इसके पीछे सेना होगी। सीता ने कहा सीता ने कहा कि इसके पीछे सेना होगी, तुम नहीं जानते, कोई भी क्यों ना हो हम इसे नहीं छोड़ेंगे, इसे हमने पकड़ा, ये हमारा है। कुछ बोला, यानी कुछ ने कहा कि कोई कुछ न, कोई भी आ जाए, हाँ ये घोड़ा हमारा है, हमने इसको पकड़ा है। सीता ने भय दिखाते कहा तो इसे छोड़ दो नहीं तो युद्ध होगा, यानी सीता ने कहा कि अब इनको डराते हैं, तो उसने कहा इसको छोड़ दो नहीं तो युद्ध हो जाएगा। हम युद्ध से नहीं डरते। लव ने डरे होकर उत्तर दिया, यानी लव ने बिना डरे हुए कहा कि युद्ध होने दो, हम नहीं डरते, हम पुरुषार्थी हैं, आप ही तो हमें शिक्षा दी कि पुरुषार्थी युद्ध से भी नहीं डरते, फिर आप हमें भय क्यों दिखा रही हो। कुछ ने लव के स्वर में स्वर में लगा, यानी कुछ ने कहा कि आपने स्वयं शिक्षा दी कि हम पुरुषार्थी हैं, पुरुषार्थ करते हैं, युद्ध से नहीं डरते, और आप ही हमें भय दिखा रही हो। सीता धर्म संकट में पड़ गई। वह महर्षि वाल्मीकि को बुलाने चली गई, क्या पिता पुत्र में युद्ध होगा? सीता अज्ञात अनर्थ की आशंका से हटी, यानी सीता धर्म संकट में पड़ गई कि इनकी बात मानी या घोड़ा पति मतलब पिता पुत्र में युद्ध होगा, ऐसे सोचकर वह महर्षि वाल्मीकि को बुलाने चल पड़ी। सीता के जाने के बाद एक सैनिक वहां आया और वह लव से बोला, बालक यह अश्व में क्या अश्व है, अश्व तो नहीं आया। यानी सीता के जाने के बाद एक सैनिक वहां आता है और लव से कहता है कि बालक यहाँ अश्व में क्या अश्व तो नहीं आया। कुछ ने तो जब देखते नहीं वह पेड़ से क्या बनाया। सैनिक घोड़े की तरफ बढ़ा, लव ने उसे ललकारा, घोड़ा मत खोलना, इसे हमने पकड़ लिया, ये हमारा है। यानी जैसे ही जो सैनिक है वह घोड़े की तरफ जाता है तो लव ने उसे ललकारा, घोड़ा मत खोलना, ये हमारा है, हमने इसे पकड़ा है। कैसी बात करते हो बालकों, ये भी कोई खेल है? अरे ये राजा राम के अश्वमेध के जैसे, उसने कहा कि ये कोई खेल थोड़ी है, ये भगवान रामचंद्र जी के अश्वमेध का यज्ञ का अश्व है, इसे वही पकड़ सकते हैं तो राम से युद्ध करना चाहिए। यानी उसने कहा कि अगर आपको घोड़े से पकड़ो तो भगवान राम से युद्ध करना पड़ेगा। तुरंत ही कुछ ने उत्तर दिया, हमें भय क्या दिखाता है रे? यानी उसने कहा कि हमें क्या भय दिखाता है। सैनिकों को बालकों की बातें बाल हट लगी, यानी उसने कहा कि बच्चे हैं हट कर रहे हैं। वह घोड़ा खेलने के लिए खोलने के लिए आगे बढ़ा। उसने कहा, उसे कहा देखो सैनिक, हम नहीं चाहते कि तुम हमारे बाणों से मारे जाओ। यानी उसने कहा कि हम नहीं चाहते तुम व्यर्थ में मारे जाओ, इसलिए घोड़ा खोलने का प्रयास मत करो, चुपचाप लौट जाओ। सैनिक नहीं माना, यानी सैनिक नहीं माना तो लव-कुश ने उसे युद्ध के लिए ललकारा। सैनिक ने लव-कुश पर एक बाण छोड़ा, लव ने बाण से उसके दो टुकड़े कर दिए, दोनों ओर से बाण चलने लगे। अंत में लव-कुश ने सैनिक को हरा दिया। उन्होंने सैनिक के दोनों हाथ पीछे की ओर बांध दिया, उससे फिर उससे कहा, जाकर अपने सेनापति से कहो कि सेना लेकर लौट जाए, किसी दूसरे घोड़े का प्रबंध कर ले। सैनिक चला गया। यानी उसने कहा कि उसको हराकर उसको भेज दिया कि जाओ अपने सेनापति से कहो कि सेना लेकर लौट जाए और दूसरा घोड़ा देख ले। लव कुश सेना को रोकने के लिए चल दिए। सामने से एक विशाल सेना आती हुई दिखी थी। आगे आगे रथ पर सेना नायक सवार था, यानी सेनापति था। राम ने लक्ष्मण के पुत्र चंद्रकेतु को अश्व की रक्षा का भार सौंपा था, वही सेना का नायक था। यानी जो राम का पुत्र है लक्ष्मण, चंद्रकेतु सॉरी राम जी के भाई लक्ष्मण का पुत्र है चंद्रकेतु, वह अश्व की रक्षा कर रहा था, तो वह इस सेना का क्या था, नायक था। लव-कुश को देखकर चंद्रकेतु रथ से उतरकर उनके पास आया, बोला तुम राम के अश्व में के अश्व को शीघ्र छोड़ दो अथवा मेरे साथ युद्ध करो। यानी कहा कि या तो तुम घोड़े को छोड़ दो या मेरे साथ युद्ध करो। वीर, हम वाल्मीकि शिष्य हैं, हम कायर नहीं है, हम यूं ही तो अश्व को नहीं छोड़ेंगे। उसने कहा कि हे वीर, हम वाल्मीकि ऋषि शिष्य हैं, हम कायर नहीं हैं, हम अश्व को यूं नहीं छोड़ेंगे, हमसे युद्ध करो और छुड़ा लो। यानी कहा कि हमसे लड़ो और घोड़ा छुड़ा लो। लव ने जृंभा का अस्त्र छोड़ा, यानी ये जृंभ का अस्त्र है वो छोड़ा और सारी सैन्य मूर्तिवत हो गई, यानी मूर्ति बन गई। इधर सीता महर्षि वाल्मीकि के पास पहुंचकर घटना के बारे में बता रही थी। एक तपस्वी आया और आपसे बोला, महर्षि शीघ्र कीजिए, लव-कुश के बाणों से वीर लक्ष्मण मूर्छित हो गए। यानी उसने कहा, एक तपस्वी आता है और कहता है कि महर्षि जल्दी चलिए, लव-कुश के बाणों से लक्ष्मण जी मूर्छित हो गए। सीता ये सुनते व्याकुल हो उठी। महर्षि वाल्मीकि थोड़े मुस्कुराए, फिर सीता से बोले, दुखी मत हो बेटी, जो कुछ हो रहा है शुभ हो रहा है। उसने कहा कि जो आप घबराओ मत, जो हो रहा है शुभ हो रहा है। उधर अयोध्या से कुछ दूर पर विशाल यज्ञशाला बनी थी, आवश्यक तैयारियां भी वहां चल रही थी। राम प्रसन्न थे कि अश्व में का अश्व बिना रोक टोक के बड़ा चला रहा था। इतनी में एक सैनिक घबराया, अश्व में यज्ञशाला में आया और राम को सादर से झुकाकर बोला, महाराज सारे देश का भ्रमण करने के बाद अश्व अयोध्या लौट रहा था तो वाल्मीकि आश्रम के लव-कुश नामक दो बालकों ने उसे पकड़ लिया। यानी उसने कहा कि सारे देशों में तो भ्रमण करके आ गए, लेकिन अयोध्या की सीमा पर जो वाल्मीकि ऋषि का आश्रम है वहाँ पर लव-कुश ने इसको पकड़ लिया है। हमने उन्हें समझाया, वे नहीं माने, आखिर युद्ध करना पड़ा। वे साधारण बालक नहीं है महाराज, उनके बाणों से हमारे सेना के अनेक वीर मूर्छित हो गए, वीर लक्ष्मण भी मूर्छित हो गए। यानी कहा कि वो सारे सैनिक मूर्छित हो गए और लक्ष्मण जी भी मूर्छित हो गए। ये सुनते राम रथ पर सवार हो वाल्मीकि ऋषि के आश्रम पहुंचे। वे दोनों बालकों से बोले, मुनि बालकों मेरे अश्व को शीघ्र छोड़ दो, यानी जल्दी से छोड़ दो। पर बालक कहाँ मानने वाले थे। राम से भी युद्ध करने को तैयार हो गए। इतने में सीता महर्षि वाल्मीकि लेकर पहुंची। राम को सामने देखकर वाल्मीकि ने कहा, लव-कुश तुम मुझसे अपने पिता के बारे में जानना चाहते थे ना, यही तुम्हारे पिता, यानी रामचंद्र जी को कहकर कहा यही तुम्हारे पिता है, अयोध्या के राजा राम। ये सुनकर राजा राम ने लव-कुश को बाहों में भर लिया। मिलने की सद्भुत दृश्य देखकर वाल्मीकि नेत्रों के हर्ष से आंसू बह निकले। यानी उन्होंने देखा कि पिता पुत्र का मिलन हो गया है। अब देखो इसके शब्दार्थ में दिया है होना मतलब अच्छे लक्षणों वाला, ललकारना मतलब चुनौती देना, है ना मतलब बुरा होना या नुकसान होना, सिहरना मतलब कांपना, असमय यानी एक प्रसिद्ध यज्ञ, यज्ञशाला यानी यज्ञ करने का स्थान। लव-कुश कहाँ रहते थे? तो लव-कुश तमसा नदी के किनारे महर्षि वाल्मीकि के आश्रम में रहते थे। लव-कुश के गुरुजी क्या नाम था? महर्षि वाल्मीकि। लव-कुश के पिता कौन थे? भगवान रामचंद्र। लव-कुश किस शस्त्र को चलाने में निपुण थे? धनुष्बाण। आश्रम में किसका घोड़ा गया था? भगवान रामचंद्र जी के अश्वमेध का अश्व, अश्वमेध का अश्व।
मोनी बाल को मेरे अश्व को छोड़ दो, ये किसने किससे कहा? ये भगवान रामचंद्र ने लव-कुश से कहा था। लव-कुश के दैनिक क्रियाकलाप क्या थे? लव-कुश के दैनिक क्रियाकलाप थे शस्त्र चलाना सीखना, गुरुओं के आज्ञा पालन करना और मुनि कुमार के साथ खेलना। कैसे पता चला कि आश्रम में आया, घोड़ा आश्रम में किया गया, क्योंकि उसके घोड़े के ऊपर जो है स्वर्ण पत्थर लटका हुआ था। राम प्रसन्न क्यों थे? क्योंकि उन्हें अपने दोनों पुत्र मिल गए थे। सीता कब और क्यों संकट में पड़ गई? जब वह संकट में पड़ गई जब उन्होंने सुना कि ये घोड़ा जो है रामचंद्र जी का अश्व का अश्व का यज्ञ है, अगर इसको नहीं छोड़ा तो पिता पुत्र में युद्ध होगा। लव-कुश और सैनिकों संवाद को अपने शब्दों में लिखिए, तो ये आप लिख सकते हैं। ऊपर जो संवाद दिया हुआ है सैनिक और उनका वो लिख सकते हैं। लव-कुश में दोनों पद प्रधान है क्योंकि दोनों पद संज्ञा है। जिस समास में दोनों पद प्रधान हो उसे द्वंद्व समास कहते हैं। उनका समास विग्रह करने योजक के चिन्ह के स्थान पर और शब्द लिखा जाता है, जैसे लव और कुश। आप भी ऐसे आठ पद लिखिए जिनमें दोनों पद प्रधान हो और विग्रह विग्रह करने के बीच में और शब्द आए। लक्ष्मण तत्सम शब्द है, लक्ष्मण का तद्भव होगा लखन। नीचे लिखे तत्सम का तद्भव लिखो, जैसे स्वर्ण है सोना, अष्ट का आठ, ग्रह का घर, चंद्र का चांद, मूर्ति का मूर्त। ठीक है, तो ये भाषा की बातें भी आपको ध्यान में रखनी नहीं, क्योंकि व्याकरण के आपके साथ साथ क्लियर होता जाएगा। जैसे अगला दिया गया इसी तरह के अन्य तत्सम छाट कर उनके तद्भव रूप लिखिए। संस्कृत के जो शब्द मूल रूप से हिंदी में प्रयुक्त होते हुए तत्सम शब्द कहलाते हैं और मूल रूप से संस्कृत से आए मगर अब कुछ बदलाव के साथ हिंदी में प्रयुक्त शब्द तद्भव कहलाते हैं। जैसे नासिका व दूध तत्सम है और उनके क्रम से तद्भव बनेंगे नाक और दूध। विराम का अर्थ होता है रोकना। हम बातचीत करते समय भाव विचारों के अनुरूप बीच बीच में रुकते हैं। भाषा में बीच बीच रोकने को विशेष चिन्ह होते हैं विराम चिन्ह। जैसे ये विराम चिन्ह है, ये क्या है पूर्ण विराम, ये क्या है अर्ध विराम, ये क्या है अल्प विराम, ये क्या है प्रश्नवाचक, योजक चिन्ह, विस्मयवाचक चिन्ह, विवरण चिन्ह, उद्धरण चिन्ह, अवतरण चिन्ह। ठीक है, तो इस प्रकार आप इनका ज्ञान कर सकते हैं। तो मित्रों, आपको आज की क्लास कैसी लगी? अगर आपको हमारे पढ़ाने का तरीका पसंद आ रहा है और आप कक्षा सातवीं की हिंदी की पूरी बुक करवाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और घर पर बैठे हुए अपनी पढ़ाई पूरी कीजिए। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। घर रहें, स्वस्थ रहें।